सो ही गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल LT Tailors में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि full sleeve की shirt को half sleeve में किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं। यदि आपके पास कोई पुरानी shirt या न्यू shirt है, यदि उसको आप half sleeve में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बिल्कुल कम समय में हमारी जो है ये shirt convert हो जाएगी। तो बाजू को हम इस तरीके से बिछा लेंगे, जिस तरीके से हमारी क्रीज होती है वहाँ से बिछाएंगे। और दोस्तों, जहाँ हमारा ये कंधी का मार्क है उस मार्क से हम बाजू की लंबाई रखेंगे, जितनी हमें लंबाई रखना है। इसमें हम मार्क लगाएंगे साढ़े सात इंच पर। मार्क लगाने के बाद दोस्तों हम इस मार्क को सीधा कर लेंगे। मार्जिन के लिए हम मार्क लगाएंगे डेढ़ इंच का। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको दोनों बाजुओं में मार्क लगाकर इसको कट कर लेना है। दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए ऐसी ही बेस्ट से बेस्ट वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद दोस्तों हमारी ये जो सिलाई देख रहे हैं ये डबल stitching की सिलाई है। तो इस सिलाई को हम खोल लेंगे। दोनों बाजुओं को आपको इसी तरीके से सिलाई को खोल लेना है। तो दोस्तों इस बाजू में हम बीच सेंटर पर इसमें हम लुप्पी भी लगाएंगे और उसमें एक बटन लगाएंगे। दोस्तों लुप्पी से हमारी थोड़ी बाजू की जो वो शो है अच्छी लगने लगती है। तो लुप्पी बनाने के लिए हमें कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमारे जो कफ बने हुए थे तो हमारे कफ में जो है फ्यूजिंग पहले से ही लगी हुई है, तो हम उस फ्यूजिंग को निकालेंगे। तो इस तरीके से हम इस कफ को कट कर लेंगे और इसमें जो फ्यूजिंग वाला हिस्सा है उसको हम ले लेंगे। इस तरीके से हमें दो टुकड़ों की ज़रूरत पड़ेगी लुपी बनाने के लिए। हम दोनों कफ़ों को इसी तरीके से कट कर लेंगे। कट करने के बाद दोस्तों अब हम इसको लुपी के आकार में इसे तिकोना कट करेंगे। इसके लिए हमें दो अस्तर की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमारे पास बचा हुआ कपड़ा है तो हम अस्तर के लिए उसको यूज़ करेंगे। अब दोस्तों हम इसकी stitching करेंगे। तो हमने जहाँ पर मार्क लगाया हुआ था वहाँ से हमने चटका लगा लिया था। इसको नाखूनी तोड़कर हम बिठा लेंगे। बिठा लेने के बाद हम इसको फोल्ड करेंगे। हम इसको फोल्ड करेंगे, पौन इंच का रखेंगे तैयार। यदि आपको इससे थोड़ा ज़्यादा रखना है तो ज़्यादा भी रख सकते हैं, कम रखना है तो कम भी रख सकते हैं। तो हम इसको लपकी सिलाई से पक्का कर लेंगे।
एक सिलाई लगाने के बाद दोस्तों हम इसमें एक सिलाई और लगाएंगे पैर की, क्योंकि हम बाजू में डबल सिलाई लगा लेते हैं तो हमारी बाजू थोड़ी सी अच्छी लगने लगती है। तो इस तरीके से हमें दोनों बाजुओं में सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों हम इसके सेंटर पे निशान लगा लेंगे, जो बाजू का हमारा सेंटर है, क्योंकि हमें जो लुप्पी है इसमें अटैच करनी है। तो सेंटर लगाने के बाद दोस्तों अब हम लुप्पी को बनाएंगे। तो इस तरीके से हम रख लेंगे इसको। रखने के बाद हम एक पैर का मार्जिन लेकर इसमें हम सिलाई लगा लेंगे। अब इसके मार्जिन को हम कट कर देंगे। कट करने के बाद हमें किसी भी चीज़ की सहायता से इसको पलट लेना है। अच्छी तरीके से इसके हम जो कोने हैं वो निकाल लेंगे। दोस्तों लुप्पी में हम लपकी सिलाई लगा लेंगे। एक सिलाई हम लपकी लगाएंगे और एक सिलाई हम इसमें पैर की भी लगा लेंगे, जिससे हमारी जो लुप्पी है अच्छी लगने लगती है। तो इसी तरीके से आपको दोनों लुप्पियों को बना लेना है। बनाने के बाद दोस्तों हमने बाजू जो ली है तो ये हमारा उल्टा हिस्सा है, बाजू के अंदर की तरफ से हम लुप्पी को रखेंगे। लुप्पी को भी हमें उल्टा रखना है। उल्टा रखने के बाद दोस्तों हम इसमें इसको अटैच कर देंगे। एक सिलाई हम ऊपर से और लगा लेते हैं इसमें। लुप्पी को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे कि जहां पर हमने सिलाई लगाई हुई थी उसी के ऊपर लुप्पी हमारी आनी चाहिए। और दोस्तों अब हम लुप्पी को पक्का करेंगे। तो लुप्पी को हमें पक्का करना है, जो हमने सेकंड सिलाई लगाई हुई है पैर की, तो उसी के ऊपर से हम इसको पक्का कर देंगे। इसी तरीके से आपको दोनों लुप्पियों को पक्का करना है। तो इस तरीके से हमारी ये लुप्पी पक्की हो गई है। अब दोस्तों हम इसकी साइड लगाएंगे। तो बाजू की मोरी हमें जितना रखनी है उतनी ही हम बाजू की मोरी को नापेंगे। नापने के बाद हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। यदि दोस्तों आपको डबल stitching में सिलाई लगाना है तो आप डबल stitching में भी सिलाई लगा सकते हैं। हम इसमें डबल stitching में सिलाई नहीं लगाएंगे, तो हम इसमें ऐसे ही सिलाई लगा लेते हैं और इसके बाद में हम इसमें इंटरलॉक कर लेंगे। दोस्तों ऐसा हम इसलिए करते हैं कि जैसे हमें बाजू को थोड़ा सा और टाइट करना हो तो हम आसानी के साथ कर सकते हैं। अब दोस्तों जो हमारी लुप्पी हुई बन गई है और उसमें हम ऊपर से बटन लगा लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी हाफ स्लीव बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।